जीत तो हमारी होगी और वो पब्लिक वो सब हमारी जेब में होगी।
मगर कैसे है? आज जो इतना सब कुछ हुआ है उसके बाद भी?
बेशक।
मधोक जी नमस्कार।
अरे नमस्कार नमस्कार, आइए। आप क्या है, हमारा पुलिस स्टेशन धन्य हो गया। पधारिए,
<laughs> चलिए चलिए।
बैठिए प्लीज।
ओफो।
कहिए क्या पिलवाएं आपको, चाय?
अरे नहीं, सवेरे से क्या बताएं, बस चाय ही चल रहा है। अब जिसके घर जाते हैं, जहां जाते हैं, वो बस जबरदस्ती चाय पिला देता है, क्या करें?
अरे कोई बात नहीं, हम आपको बढ़िया वाला नमकीन खिलवाएं।
अरे नहीं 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 सरकार, ज्यादा नमक खाना भी ना बीपी के लिए अच्छा नहीं होता।
हाँ हाँ, अच्छा तो पुलिस थाने में आकर वोट मांगना भी नहीं होता बाबा।
ऐसे कैसे?
नहीं पर यहां चल सकता है। ऐसा ऐसे कि गांव की वोटर लिस्ट में हमारा नाम नहीं है। जब हमारा नाम नहीं है तो हम किसी को वोट दे नहीं सकते। पर यकीन मानिए, अगर हम यहाँ के वोटर होते तो हमारा वोट केवल विनोदी जी को जाता।
अरे धन्यवाद धन्यवाद।
बताइए कैसे आना हुआ?
अरे मधोक साहब, आपने वो कहावत तो सुनी होगी कि जिसका काम उसी को साजे और दूसरा करे तो बेवकूफ बाजे।
इसके आगे हम जोड़ते हैं, मुर्दा बोले कफन फाड़े।
<laughs> कफन फाड़ के।
बाबा जी, मधोक जी बहुत समझदार इंसान हैं, तो आप इधर उधर की बात करेंगे तो वो बहलने वाले तो है नहीं, तो सीधे डायरेक्ट बात कीजिए ना।
बिल्कुल, हमारा पूरा यकीन है कि डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट बात होना चाहिए। उसमें क्या होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग्स ना समझे की गुंजाइश बचती ही नहीं है।
ठीक है, हम डायरेक्ट बात करते हैं।
हाँ बोलिए।
भाई वो जो स्नेहा माथुर जो है, सुना है सरपंची का चुनाव लड़ रही हो?
बाबा जी फिर बात घुमा के डायरेक्ट बात कीजिए ना। आप ही ने बताया था कि ये खबर आपको मधोक जी ने खुद दी थी।
अरे तो जहन से निकल गई थी ऐसे ही।
सुने हैं कि स्नेहा प्रत्याशी बनकर खड़ी होने जा रही, ऐसा ना हो तो बेहतर है।
पर इसमें मैं क्या कर सकता हूँ?
आप उसे समझा सकते हैं, बुझा सकते हैं, आखिर वो इस गांव की भी नहीं है।
और वो क्या जाने इस गांव को क्या चाहिए। भाई इस गांव को तो सिर्फ हमारी विनोदी बहन ही चाहिए और कोई नहीं।
वैसे बाबा मेरा भी मानना है, डॉक्टर को केवल मरीज का इलाज करना चाहिए, समाज का इलाज उसके बस की बात नहीं है।
यही तो यही तो समझाना है आपको वो डॉक्टर स्नेहा माथुर को, यही बात।
पर बाबा इस पर मेरे दो पॉइंट्स हैं।
हाँ बोलो।
पहला ये कि अगर उसने मेरी बात ना मानी तो, और दूसरा पॉइंट, मैं ऐसा क्यों करूं?
हाँ?
आपको डायरेक्ट बात बहुत पसंद है ना, तो आपको टोकरी में जो है वो दिगंबर को कौन सजा के दिया है?
बेशक आप दोनों ने दिया और इस बात के लिए हम आपके आभारी हैं।
हो ना, तो फिर क्या टेंशन भाई, दोस्ती हो या बिजनेस, उसूल एक ही होता है, एहसान का बदला एहसान।
हिसाब एकदम क्लियर भाई। ऊपर से आपको जो एक मेडल मिलेगा हमारी तरफ से, एक के ऊपर एक फ्री समझ लीजिए।
मतलब दो दो मेडल।
भाई एक मेडल तो सरकार आपको दे ही रही है, दूसरा विनोदी बहन जब सरपंच बन के आएंगी ये दे देंगी प्रतापपुर की तरफ।
पर बाबा हमारा व्यक्तिगत मत है कि डॉक्टर स्नेहा को यह चुनाव नहीं लड़ना चाहिए।
यस।
और हम पूरी कोशिश करेंगे कि वो हमारी बात मान जाए, पर
पर
अगर नहीं मानी तो?
बाबा जी, मधोक जी, जैसी स्थिति उभरेगी वैसे प्लानिंग कर लेंगे हम। एक के साथ एक मेडल फ्री, वो ले लीजिए, बाकी सब हम देख लेंगे।
वैसे एक बात बताएं विनोदी जी, बाबा आपसे मिलकर ऐसा लग रहा है कि प्रतापपुर में एक नया बदलाव आ रहा है जो सबको उड़ा कर ले जाएगा। बहुत बहुत मुबारक।
धन्यवाद मधोक जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
आएगा ना आनंद।
जी जी जी।
<laughs> नमस्कार नमस्कार।
यस, <laughs> आइए आइए आइए, स्वागत है आपका। हम आप ही का इंतजार कर रहे थे। बैठिए।
नमस्ते।
आप दोनों यहाँ आए हैं, इससे मानवता अस्पताल को बहुत खुशी हुई।
पंडित जी, मौलाना साहब, कुछ लेंगे आप?
जी जरूर लेंगे, आपके यानी मानवता की सहायता।
जी।
स्नेहा जी, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ने हमारे अंदर एक नया जज्बा पैदा कर दिया है। हम दोनों आपका हाथ बटाना चाहते हैं।
ये तो बहुत ही अच्छी बात है।
स्नेहा जी, आपने सही पहचाना। इंसान की सबसे बड़ी पीड़ा है भूख, गरीबी, बीमारी। ये सब हटाने के लिए हम दोनों आपसे जुड़ना चाहते हैं।
पर आप लोगों ने कुछ सोचा है कि आप ये कैसे करेंगे?
हाँ, इंसानियत लंगर और इंसानियत क्लिनिक, इसे हम आपकी निगरानी में चलाएंगे।
सार्वजनिक स्तर पर गरीबों के लिए भोजन का प्रबंध तो हम करेंगे, दिन भर लंगर चलता रहेगा। ये भोजन कैसा हो, ये पौष्टिक आहार कैसे बने, क्या पकाया जाना चाहिए क्या नहीं, ये आप तय करेंगे।
और इंसानियत क्लिनिक, इसमें हम गरीबों को दवा, तशख़ीस यानी उनका चेकअप और बुनियादी इलाज का इंतज़ाम करेंगे। और ये सहूलियात किस तरह दी जाएं और किस तरह गरीबों तक पहुंचाई जाएं, ये सब आप लोगों को तय करना है।
आप दोनों को अंदाजा है आप लोग क्या करने जा रहे हैं? अगर ये इंसानियत लंगर और इंसानियत क्लिनिक कामयाब हो गया तो ये मिसाल पूरे देश में फैलेगी और देश के कोने कोने में चमत्कार हो जाएगा।
डॉक्टर साहब, इस विषय में हम दोनों ने बहुत चर्चा की, बहुत चिंतन किया। अंत में निर्णय यही निकला कि इंसानियत ही धर्म की सबसे बड़ी पहचान है। हमारे द्वार से कोई भूखा ना जाए, हर बीमार को राहत मिले और सब पर ईश्वर की कृपा हो।
मैं क्या कहूँ आप लोगों से?
स्नेहा जी, आप जो कुछ भी कह रही हैं या जो कुछ भी कर रही हैं, असल मायनों में यही सबसे बड़ी इबादत है। हम तो सिर्फ आपका हाथ बटाना चाहते हैं। जो लोग हमें दान देते हैं, खैरात देते हैं, हम उसमें से ही लंगर का और क्लिनिक का खर्च निकालेंगे। लोग हमें जितनी दुआएं देंगे उतना ही हमें ऊपर वाला और देगा, ऐसा हमारा मानना है।
हम आपके एहसानमंद हैं कि आपने हमें काबिल समझा कि इस काम में हम आपका साथ दे सकें।
प्रेरणा तो हमें डॉक्टर स्नेहा जी से मिली है, हम तो उस सोच को आगे बढ़ा रहे हैं।
सिर्फ एक गुजारिश है कि इस काम को जल्द से जल्द शुरू किया जाए।
वो कहते हैं ना, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब।
अगर ऐसा है तो आप लोग समझ लीजिए कि बस हमने अभी से काम शुरू कर दिया।
अब आप लोग इतनी जल्दी शुरू कर ही रहे हैं तो हम दोनों को जल्दी जल्दी एक एक कप चाय पिलवा दीजिए।
अरे <laughs> क्यों नहीं, क्यों नहीं, चलिए आप लोगों को कैंटीन में चाय पिलाते हैं।
हेलो, कैसे हो अर्जुन?
ऐसा लग रहा है कि चारों तरफ तूफान है और मैं अपनी कश्ती संभाल रहा हूं।
अर्जुन, मुसीबतें ही तो इंसान को और मजबूत बनाती हैं।
लेकिन इस बार जरा शक सा हो रहा है। बचपन से लेकर आज तक मैंने हर चुनौती का सामना किया है और जीता हूं।
मगर पहली बार हथियार डालने का जी करता है।
अर्जुन, चुनौती में ही तो इंसान का असली चेहरा दिखाई देता है, और अभी तो कितना कुछ काम बाकी है। हौसला रखो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ।
हाँ स्नेहा, मैं भी यही चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि सब कुछ यहाँ जल्द से जल्द ठीक हो जाए, ऑफिस सेटल करके मैं प्रतापपुर पहुँच जाऊँ, लोगों की सेवा करूँ, तुम्हारे पास रहूँ।
हम सब यहाँ पर तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। अच्छा अर्जुन, मुझे तुम्हें एक बहुत ज़रूरी बात बतानी है, तो अब एक गहरी सांस लो और ज़रा अपना दिल थाम कर बैठो।
क्यों, क्या हुआ?
पहले तुम बैठो, फिर बताऊंगी।
ओके बोलो।
अर्जुन, जो खबर मैं तुमको सुनाने वाली हूँ, हो सकता है कि उसे सुनकर तुम्हें शौक लग जाए। बात यह है कि मैं सरपंच के चुनाव में खड़ी हो रही हूँ।
क्या? कम बैक अगेन, क्या कहा तुमने?
मैं प्रतापपुर में सरपंच के चुनाव में उम्मीदवार के पद पर खड़ी हो रही हूँ।
स्नेहा, तुम डॉक्टर हो, तुम्हारा राजनीति से क्या लेना देना है? घर वाले क्या कह रहे हैं?
माँ नाराज है और बाबूजी तय नहीं कर पा रहे। तुम्हारी क्या राय है?
स्नेहा, सच कहूं तो तुम्हारे इस फैसले ने मुझे चौंका दिया है। या हो सकता है कि मैं तुम्हारे इस फैसले की गहराई को समझ नहीं पा रहा हूं। साथ ही साथ मुझको डर भी है कि कहीं तुम इतनी बिजी ना हो जाओ कि हमें साथ वक्त गुजारने का मौका भी ना मिले।
बस इतना परेशान मत हो, जल्दी जल्दी अपना काम खत्म करो और प्रतापपुर आ जाओ। See you soon.
Condom बाबा की, कॉन्डम बाबा की, कॉन्डम बाबा की, कॉन्डम बाबा की। जय हो कॉन्डम, जय सुखी परिवार। आज आप लोग आए हैं कॉन्डम का उत्सव मनाने। जब मैंने शुरुआत की थी तब लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया था, लोगों ने मेम्स बनाए, मेरे वीडियोस को शेयर किया, मुझ पर कोर्ट ने केस कर दिया, लेकिन इसका असर उल्टा पड़ गया। लोगों को मेरे वीडियोस बहुत पसंद आने लगे और ये गर्भ निरोधक के विरोधक मेरे प्रचारक बन गए। हाँ, और आज जहां भी मैं जाता हूं लोग चिल्लाते हैं, जय हो कॉन्डम, जय सुखी परिवार।
आपको कॉन्डम इस्तेमाल करने में मजा आया कि नहीं? आपको कॉन्डम पहन के शारीरिक संबंध करने में बहुत ज्यादा मजा आया कि नहीं? आज मैं भाषण नहीं दूंगा और ना ही कॉन्डम कैसे पहना जाता है उसके बारे में बताऊंगा। आज हम मस्त टोपी यानी कॉन्डम का उत्सव मनाएंगे, इसलिए मैंने खास कॉन्डम रैप यानी नाच गाने का आयोजन किया है। जय हो कॉन्डम, जय सुखी परिवार।
अरे डोले डोले कॉन्डम बोले, अरे डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले। डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले। ना कोई डर ना कोई फिकर, झूम ले कॉन्डम बाबा बोले। ना कोई डर ना कोई फिकर, झूम ले कॉन्डम बाबा बोले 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 बोले। अरे डोले डोले कॉन्डम बोले। कॉन्डम मतलब मस्ती यारी, दिल की है ये जिम्मेदारी। घर में हो या डिस्को, साथ रखना इसको। फिर आओ पास खिसको, कह देना मिसेस को। हुक्का छतरी रेनकोट टोपी, कॉन्डम तेरे कितने नाम। अमर अकबर एंथनी, सबको बचाना तेरा काम। बोले कॉन्डम बाबा जरा देना ध्यान, छोटी समझदारी का बहुत बड़ा इनाम। कॉन्डम रैप। अरे डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले। दिल करे सो तन करे, तन करे तो हम करे। चाहत की कोई घड़ी नहीं, कभी भी जग जाती है। प्यार को टाइम से पड़ी नहीं और रेडी तेरा साथी है। ऐसे में कॉन्डम ना हो तो खतरे की घंटी बज जाती है। चंद लम्हों की खुशी पछतावा बन जाती है। ऐसी नादानी न करो बोले कॉन्डम बाबा, हमेशा सावधान रहो, मजा मिलेगा ज्यादा। कॉन्डम रैप। अरे डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले।
जो सुई मिले ना धागे बिन, ना दिया बिन बाती, जिस मर्द के साथ कॉन्डम हो है सुखी उसका साथी। फिर हो फिक्स्ड डेट सुहाग रात या प्यार की इमरजेंसी, कॉन्डम अगर हो अपने पास नो प्रॉब्लम नो टेंशन जी। जैसे सेल्फी बिना फोन न चले, कॉन्डम बिना प्यार ना फले। कितनों से हुई है ये गलती, पल भर में उनकी किस्मत पलटी। रोते रहे खुद से कहे क्यों गया मैं कॉन्डम भूल, कैसे हो गई मुझसे इतनी बड़ी भूल। Condom rap. अरे डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले। इतनी सी बात यारा तुम भी समझ जाना, आज साथ जो तेरे है कॉन्डम, कल ना पड़ेगा पछताना। प्यार अनमोल है मगर दुनिया गोल है, खुद को संभालना यही तेरा रोल है। बोले कॉन्डम बाबा तू कॉन्डम को अपना ले, और जब जहां जी चाहे दोनों का दिल बहला ले। ना बन नादान ले ले कॉन्डम, और अपनी ही लाइफ का बन जा तू डॉन। बोले कॉन्डम बाबा एक बात जरूरी कह लूं, अपने कॉन्डम के हैं दो जबरदस्त पहलू। एक तो ये अनचाहे गर्भ को होने ही न दे, और दूजा ये बीमारी फैलाने वाले जंतुओं को भी फैलने न दे। यही है कॉन्डम बाबा की समझदारी की कक्षा। अपनाओ कॉन्डम को, पालो डबल सुरक्षा। डोले डोले कॉन्डम बोले, मस्ती के हवाले होले। ना कोई डर ना कोई फिकर, झूम ले कॉन्डम बाबा बोले। ना कोई डर ना कोई फिकर, झूम ले कॉन्डम बाबा बोले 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 बोले। अरे डोले डोले कॉन्डम बोले। Condom rap.
विनोदी बहन, ये क्या हालत बना रखी है? बाहर क्या लू चल रही है?
हम तो उस दिन को कोस रहे हैं जिस दिन हमने इलेक्शन लड़ने का निश्चय किया था।
यहाँ आओ, इधर आओ, इधर आओ, यहाँ बैठो, बैठो आराम से।
देखो विनोदी, पॉलिटिक्स जो होती है ना, बिल्डिंग की लिफ्ट की तरह होती है। अरे उतार चढ़ाव तो चढ़ता ही रहता है, होता ही रहता है। ये लो पानी पियो, पानी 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 पियो, पियो आराम से पियो। अब बोलो क्या बात है?
अरे हम प्रचार करने निकले थे ना, तो सब लोग जो है हमारे ऊपर टमाटर, अंडा, सब कूड़ा कचरा फेंक रहे थे।
मतलब तुम्हारे ऊपर लोगों ने अंडा फंडा कचरा फेंका, कौन है जरा बताओ तो सही।
पता नहीं बाबा जी कौन लोग थे, छिप छिप कर वार कर रहे थे। और गली गली में ना बच्चे लगातार कह रहे थे विनोदी मुर्दाबाद, विनोदी मुर्दाबाद। बाबा जी हम तो कहते हैं ना हम ये इलेक्शन हार जाएंगे।
अरे ऐसे कैसे हार जाएंगे, इसमें तो हमारा ही फायदा है।
फायदा है?
हाँ,
ये सब हालत देख रहे हैं, है? बस वस्त्र हरण की देरी रह गई थी।
यहाँ आओ, यहाँ यहाँ। एक अबला नारी पे जानलेवा हमला, यही तो सिंपैथी का विषय है। और वो क्या समझते हैं, सब्जियों की कमी है हमारे पास? ऐसा ऐसा कद्दू फेंक के मारेंगे कि मुंह टेढ़ा हो जाएगा।
बस बाबा जी बहुत हो गया, हम पहले ही बहुत पैसा गवा चुके हैं, अब नहीं।
सुनो, यहां आओ, इधर आओ, यहां आओ, यहां आओ, बैठो। तुमने जितना गवाया है ना उसका 20 गुना वापस आ जाएगा। एक बार सरपंच बन जाओ बस।
आपने देखा नहीं है, सारी पब्लिक हमारे खिलाफ है।
अरे हमने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली है, जीत तो हमारी होगी और वो पब्लिक वो सब हमारी जेब में होगी।
मगर कैसे है? आज जो इतना सब कुछ हुआ है उसके बाद भी।
बेशक पैसा और डर पॉलिटिक्स का बहुत बड़ा हथियार है। सबसे पहले दुश्मन के बारे में सोचो, समझे?
जब पंडित जी और मौलाना साहब मुझसे मिलने आए तो वो एक प्रस्ताव लेकर आए कि हम धर्मस्थलों पर इंसानियत लंगर और इंसानियत क्लिनिक चलाएं। कितनी सरल सी बात है, गरीबों तक पौष्टिक आहार और चिकित्सा सेवाएं पहुंचाना। मगर इसका असर कितना जबरदस्त हो सकता है। ये संदेश देश के कोने कोने तक पहुंचेगा तो सुख की क्रांति हर घर में, हर दिल में फैलेगी। चाहे हम अलग अलग धर्म में विश्वास रखते हो, लेकिन ये बात तो तय है, दुनिया के सारे धर्म एक बात पर सहमत हैं कि इंसानियत से बड़ा कोई धर्म नहीं। फिर मिलेंगे अगली कड़ी में। देखते रहिए main kuch bhi kar sakti hoon.
रंगों की खुशबू को कोख में भर सकती हूँ, एक नई जान को सांसों में भर सकती हूँ। मैं ये भी, मैं वो भी, main kuch bhi kar sakti hoon. मैं कुछ भी कर सकती हूँ।